Hey guys, welcome to the Pakistan affairs. इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि Pakistan की इकॉनमी को ऐसे कौन-कौन से चैलेंजेस दरपेश हैं और Pakistan की इकॉनमी जो है वो वीक क्यों है, Pakistan में इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह क्या है, और हम ये देखेंगे कि Pakistan की इकॉनमी को इम्प्रूव करने के लिए हम क्या कर सकते हैं और इसका क्या सोल्यूशन है। So let us get right into the video. What is meant by economy? Economy is an area of production, distribution and trade as well as consumption of goods and services. यानी कि इकोनॉमी के अंदर हम कोई भी चीज़ है हम उसको प्रोड्यूस करते हैं, इसके बाद हम उसकी डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन करने के बाद हम उसको ट्रेड करते हैं, इसके बाद कंजम्पशन उसकी करते हैं। जैसे कि अगर हमने गंदम जो है उसको प्रोड्यूस किया, उसकी हमने डिस्ट्रीब्यूशन किया, जैसे कि अगर वो Pakistan के मुख्तलिफ सूबों वगैरह में गई है उसकी, यानी कि हमने फिर ट्रेड भी की है, उसके बाद लोगों ने जो है उसकी कंजम्पशन की है, तो इकॉनमी के अंदर ये वाली सारी चीज़ें आती हैं। बेसिकली इकॉनमी जो है इस टर्म को हम यूज़ करते हैं कि जो स्टेट्स है, जैसे कि मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि Pakistan है, कि Pakistan अपने रिसोर्सेज जो है उसको किस तरह से यूज़ करता है अपनी कमोडिटीज़ को फिल करने के लिए, उसको फुलफ़िल करने के लिए, और किस तरह से जो है Pakistan उसकी ट्रेड करेगा किसी दूसरी कंट्री के साथ। अब हम देखेंगे कि Pakistan की इकॉनमी जो है उसको कौन-कौन से चैलेंजेस जो हैं वो दरपेश हैं। सबसे पहले इसमें आता है tradedeficit. अब हम देखेंगे कि tradedeficit किसे कहते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे कि इंपोर्ट भी हम करते हैं, हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं, तो Pakistan जो है वो एक्सपोर्ट कम करता है और इंपोर्ट जो है वो ज़्यादा करता है। यानी कि Pakistan की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के अंदर जो है एक डिफरेंस, एक गैप आ जाता है और इसे हम कहते हैं tradedeficit. यानी कि हमारी जो इंपोर्ट है वो ज़्यादा हो जाती है और हमारी एक्सपोर्ट जो है वो कम होती है। बेसिकली हम इंपोर्ट ज़्यादा क्यों करते हैं, यानी कि बाहर के मुल्क से ज़्यादा चीज़ें क्यों मंगवाते हैं, इसकी बेसिक रीज़न ये है कि वो चीज़ें हमारे मुल्क में प्रोड्यूस ही नहीं हो रही, और दूसरी रीज़न ये है कि हम लोग फॉरेन कंट्रीज़ में जो भी चीज़ें बनती हैं हम लोग उसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं अपने कंट्री की निस्बत। इसलिए हमें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में जो गैप है उसको कम करने की ज़रूरत है। जब ये गैप कम होगा तो इससे हमारी इकॉनमी जो है वो स्ट्रॉन्ग होगी, लेकिन अगर ये गैप बढ़ता चला जाएगा तो इससे हमारी इकॉनमी जो है वो वीक हो जाएगी। तो Pakistan का फिस्कल ईयर 2022 में जो tradedeficit है, यानी कि जो हमने इंपोर्ट की और जो हमने एक्सपोर्ट की उसमें से जो हमने माइनस की, माइनस किया तो हमारे पास 48.66 बिलियन डॉलर जो है Pakistan का tradedeficit है 2022 में।
Then second challenge जो है वो लो रेट ऑफ सेविंग है, यानी कि हम लोग कंज्यूम ज़्यादा करते हैं और सेव जो है वो लेस करते हैं। इसलिए इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए जो अमाउंट अवेलेबल होती है वो बहुत कम अवेलेबल होती है। अगर हम लोग सिक्स परसेंट तक भी ग्रो करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें तकरीबन चौबीस से पच्चीस फ़ीसद जो है इन्वेस्टमेंट रेट की ज़रूरत होती है। और अगर हम लोग अपनी डोमेस्टिक सेविंग्स के ऊपर रिलाई करते हैं तो हमें जो है कम से कम पच्चीस फ़ीसद अपनी सेविंग्स जो है वो रखनी चाहिए। इसलिए हम लोगों को जो अपना सेविंग रेट है उसे डबल करने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ हम लोग जो है फ़ॉरेन रिसोर्सेज के ऊपर ही डिपेंड करेंगे। 2022 में Pakistan का सेविंग रेट जो है वो 3.8 परसेंट है, मतलब कि सौ रुपये में से हर पाकिस्तानी जो है वो तीन सौ या आठ रुपये जो है सिर्फ बचाता है। बाकी जो है नाइन्टी तकरीबन बाकी ninety six point two percent जो है वो खर्च कर लेता है अपना और सिर्फ और सिर्फ थ्री पॉइंट एट यानी कि रुपीज़ जो है उसकी बचत होती है। जबकि चाइना का सेविंग रेट 45 परसेंट है, यानी कि हर चाइनीज़ जो है वो सौ में से पैंतालीस रुपये की बचत करता है और वह सिर्फ पचपन पैसे जो है वो खर्च करता है। देन थर्ड चैलेंज है वो लो पर कैपिटा इनकम है। पर कैपिटा इनकम का मतलब है कि एवरेज इनकम जो कि एक पर्सन एक कंट्री में अर्न करता है एक साल के अंदर। तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग के पर कैपिटा इनकम जो है Pakistan की 2020 में ग्यारह सौ अट्ठासी इशारिया छियासी रुपये थे, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है। देन जो फोर्थ चैलेंज है वो ये है कि cost of doing business is high. Pakistan में अगर बाहर की कोई कंट्री का कोई भी मेंबर जो है वो आकर यहाँ पर बिज़नेस करे तो उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई है, जैसे कि लैंड की रिक्वायरमेंट है, वाटर की, गैस की, इलेक्ट्रिसिटी जो है ये चीज़ें अवेलेबल ही नहीं है। फिर ये कि जो गवर्नमेंट एजेंसीज़ हैं इनके दरमियान लेक ऑफ कोऑर्डिनेशन है। फिर यहाँ पर टैक्सेस बहुत ज़्यादा हैं और यहाँ पर लेबर लॉज भी हैं। पीटीआई की गवर्नमेंट ने कंट्री में काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस की थी इस हवाले से, लेकिन फिर भी जो बिजनेसमैन हैं उनको काफ़ी ज़्यादा हर्डल्स जो हैं उसको फेस करना पड़ रहा है। जो फिफ्थ चैलेंज है वो है गवर्नेंस क्राइसिस। अगर हम लोग अपने गवर्नमेंट्स की पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स के ऊपर देखें, जैसे कि एजुकेशन की है, एग्रीकल्चर की है, हेल्थ की है या फिर ट्रेड की है, तो उसके ऊपर कोई भी ख़ास जो है उनकी इम्प्लीमेंटेशन का कोई भी रिकॉर्ड नहीं है। हमने फाइव इयर्स प्लान्स जो हैं वो उनको प्रोड्यूस किया है, लेकिन ये कि उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन जो है वो नहीं की गई। इसलिए गवर्नेंस क्राइसिस जो है ये भी Pakistan की इकॉनमी के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। सिक्स चैलेंज जो है वो शेयर इन वर्ल्ड ट्रेड है। हमारा वर्ल्ड ट्रेड में जो शेयर है वो बहुत ही कम है। इस वक्त Pakistan जो है वो सिर्फ चंद एक कमोडिटीज़ जो है उसके साथ ही स्टक है, जैसे कि टेक्सटाइल्स, लेदर, राइस, स्पोर्ट्स और जो सर्जिकल गुड्स है, Pakistan सिर्फ इसी को ही एक्सपोर्ट करता है। तो हमारी सारी की सारी जो एक्सपोर्ट है वो सिर्फ चंद एक मार्केट्स तक ही है, जैसे कि यूएसए तक है, यूरोप तक है और मिडल ईस्ट तक है।
1990 में Pakistan का जो शेयर था वर्ल्ड ट्रेड में वो पॉइंट टू परसेंट था, जबकि 20 साल बाद ये ज़ीरो पॉइंट जो है वो ट्वेल्व परसेंट तक हो गया, जो कि बहुत ही कम है। Pakistan के इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट में जो इम्बैलेंस है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर रहा है और हमें चाहिए कि हम इस इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट में जो इम्बैलेंस है उसको कम करें ताकि हम लोग एक्सपोर्ट जो है वो ज़्यादा कर सकें और इम्पोर्ट जो है उसे कम कर सकें। सेवन चैलेंज जो है वो एनर्जी एंड वाटर क्राइसिस है। हम लोगों को जो है एनर्जी और वाटर शॉर्टेज जो रिसोर्सेज हैं इनके क्राइसिस का सामना है। इसकी वजह ये नहीं है कि हम लोग वाटर जो है हमारे पास नहीं है या हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जो है वो इसको प्रोड्यूस नहीं करें, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस तो हो रही है बट ओनली 45 परसेंट जो है वो बिलिंग है, जबकि 55 परसेंट पीपल ऐसे हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी को स्टील कर रहे हैं। इसलिए हमारी गवर्नमेंट जो है बिलियन रुपीज़ जो है वो भी पे कर रही है इलेक्ट्रिसिटी सब्सिडीज़ के लिए। अगर वाटर शॉर्टेज की बात की जाए तो हमारे मुल्क के अंदर जो है वो डैम्स बहुत कम है, जैसे कि तरबेला डैम है जो कि उन्नीस सौ चौहत्तर में बना था, तो हमारे पास जो लार्जेस्ट जो हम कह सकते हैं कि वाट जो यानी कि ज़मीन के अंदर जो वाटर स्टोरेज के लिए है दुनिया में वो तरबेला डैम ही है। हमारे पास जो वाटर कोर्स का लॉस है उसकी वजह से ये तकरीबन हर साल 20 से 25 फ़ीसद इसका लॉस होता है। इस लॉस के बाद भी जो वाटर है इसकी इनएक्विटेबली जो है ये डिस्ट्रीब्यूट होता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो जो इन्फ्लुएंशियल लैंडलॉर्ड्स हैं ये वाटर जो है वो ज़्यादा लेते हैं कैनाल से एज़ कंपेयर टू अगर पुअर फार्मर्स देखा जाए। इसलिए जो पुअर फार्मर्स हैं उनकी जो प्रोडक्टिविटी है वो पर एकड़ अगर देखा जाए तो वन टन पर एकड़ है एज़ कंपेयर टू जो इन्फ्लुएंशियल लैंडलॉर्ड्स हैं जिनकी थ्री टन्स पर एकड़ है। तो अगर हम लोग पानी जो है वो इक्वल दें स्मॉल फार्मर्स को भी और दूसरे लैंडलॉर्ड्स को भी, तो हम लोगों को चाहिए कि उन्हें जो है इक्वल दें। जब हम इक्वल देंगे तो इससे जो स्मॉल फार्मर्स हैं उनकी प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज़ होगी, कम से कम एक से दो टन तक तो वो हो ही सकती है पर एकड़। और इससे जो है फिर फूड ग्रेन्स की एक्सपोर्ट भी इंक्रीज़ होगी, कॉटन, फ्रूट वगैरह की भी होगी, जिससे Pakistan की अर्निंग जो है वो ज़्यादा होगी। एट चैलेंज है we badly lag in social indicators. अगर हम देखें तो Pakistan का जो लिटरेसी रेट है ये भी बहुत ज़्यादा कम है। लिटरेसी रेट को हम डिफ़ाइन करते हैं कि एक ऐसा पर्सन जो कि सेवन की एज या फिर उससे अबव, जिसके अंदर ये एबिलिटी होती है कि वो रीड कर सकता है, राइट कर सकता है और किसी भी लैंग्वेज को जो है वो अंडरस्टैंड कर सकता है। और अगर हमारे यहाँ पर देखा जाए तो हमारे रीजनल इनइक्वालिटीज़ जो हैं बहुत ज़्यादा है। हमारा बलूचिस्तान जो सूबा है वो बहुत ज़्यादा पीछे है। अगर पंजाब में देखा जाए तो यहाँ पर लिटरेसी रेट जो है वो ज़रा बेटर ही है, लेकिन बलूचिस्तान के अंदर जो है ऐसा नहीं है। बलूचिस्तान में लिटरेसी रेट जो है वो बहुत ही लो है। तो हमें चाहिए कि जो रीजनल डिसहारमनी है उसको हम ख़त्म करें, हम अपने हर प्रोविंस जो है उसको इक्वल राइट्स दें, उनके लिए इक्वल जो है वो कोटा रखें ताकि Pakistan का हर फ़र्द जो है वो पढ़ लिख सके।
अब हम देखेंगे सॉल्यूशंस कि हम अपनी इकॉनमी को इम्प्रूव करने के लिए क्या कर सकते हैं या फिर हमारी गवर्नमेंट को ऐसे कौन से एक्शंस, ऐसे कौन से स्टेप्स लेने चाहिए अपनी इकॉनमी को इम्प्रूव करने के लिए। सबसे पहले है यहाँ पर नेशनल ब्रांडिंग। ये एक कंट्री के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि वो ग्लोबल लेवल पर अपनी जो मार्केट है उसको वो ग्रो करे, इससे उसकी इकॉनमी जो है वो भी ग्रो होगी। तो हमें चाहिए कि जो नेशनल ब्रांडिंग है उसको हम मुख्तलिफ़ तरह से भी कर सकते हैं, यानी कि एक कंट्री जो है वो अपने प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग कर सकता है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर। हम लोग सोशल मीडिया के ज़रिए उसको प्रेजेंट कर सकते हैं। हम लोग अपने कल्चर को, हेरिटेज को व्लॉग्स में बनाकर जो है उसमें हम उसको दिखा सकते हैं। तो हमें जो है एक बेटर जो है ट्रेडिंग सिस्टम भी रखना चाहिए। हमें टूरिस्ट जो है उसको उनकी अट्रैक्शन के लिए भी काम करना चाहिए। जैसे कि दूसरे कंट्रीज़ हैं, अगर आप अमेरिका वगैरह को देखें तो दूसरे कंट्रीज़ की जैसे कि शूज़ की ब्रांडिंग है या फिर कपड़ों की अगर आप देख लें तो Pakistan के अंदर भी जो है वो चल रही है। बाहर के कंट्रीज़ क्या करते हैं अपना जो जैसे कि जूते वगैरह हैं वो Pakistan जैसे कंट्री और भी चाइना वगैरह तो वहाँ पर जो है वो बनाते हैं क्योंकि यहाँ की लेबर जो है वो बहुत ज़्यादा सस्ती है, तो उन्हें चीज़ें बनानी जो है बहुत ज़्यादा सस्ती पड़ती हैं। तो इस तरह जैसे कि आप नाइक कंपनी देख लें और भी कंपनीज़ हैं, उनकी चीज़ें Pakistan में बन रही हैं, इंडिया में बन रही हैं, तो उनकी जो चीज़ें हैं उनकी इंटरनेशनल जो है ब्रांडिंग हो रही है, तो यहाँ के लोग जो है वो भी उन चीज़ों को परचेज़ करते हैं, उनको पहनते हैं, तो इससे जो है उस कंट्री की इकॉनमी जो है वो भी स्ट्रॉन्ग होती है। सेकंड जो है building up of human capital. हमें इस बात को मेक श्योर करना चाहिए कि हमारा हर बच्चा जो है वो स्कूल में जाए। हाई स्कूल में भी अगर जाने वाला बच्चा है तो उसके पास कम से कम टेक्निकल जो है वो ट्रेनिंग्स भी होनी चाहिए, उनके पास कुछ वोकेशनल स्किल्स भी होनी चाहिए, या फिर उसे कम से कम हायर एजुकेशन के लिए भी जाना चाहिए। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं कि आप इसे मेमोराइज़ करें, पेपर में लिखें और बाद में भूल जाएं, बल्कि हमें अपने नॉलेज को यूज़ करते हुए इसे प्रॉब्लम सॉल्विंग पर अप्लाई करना चाहिए। थर्ड है यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी। अगर आप देखें तो जैसे कि कोरोना से पहले लोगों के पास मोबाइल फ़ोन कम थे, लेकिन जब कोरोना वायरस आया तो इससे लोगों को ऑनलाइन क्लासेस लेने के लिए मोबाइल फ़ोन वगैरह जो है परचेज़ करने पड़े। तो हम लोग मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हुए जो है क्लाइमेट, वेदर के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, हेल्थ के बारे में जो है ले सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, हम इसे और भी बहुत सारी इसके ज़रिए मुफीद इंफॉर्मेशन जो है वो ले सकते हैं। और हमें चाहिए कि हम इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए कुछ स्किल्स वगैरह सीखें ताकि उसका हमें फ़ायदा हो और हमारी इकॉनमी जो है वो बूस्ट अप हो।
फोर्थ है यंग लेबर फोर्स। Pakistan एक ऐसा कंट्री है जिसके पास यंग लेबर फोर्स है। अगर हम देखते हैं जापान को और यूरोप में देखा जाए और चाइना में देखा जाए तो उनके पास जो एजिंग पॉपुलेशन है वो ज़्यादा है as compare to young ones, जबकि इंडिया और Pakistan जो है दो ऐसे कंट्रीज़ हैं जहाँ पर यंगर पीपल की जो रेशियो है वो ओल्डर वन से ज़्यादा है। और ये देखा गया कि जहाँ पर यानी कि यंगर की रेशियो ज़्यादा है तो वहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट का रेट जो है वो भी ज़्यादा है। तो हमें चाहिए कि हम कुछ ऐसे ज़राए पैदा करें कि हमारे जो नौजवान हैं उन्हें जो है वो जॉब्स मिल सके। अगर जॉब्स नहीं मिल सकती तो कम से कम उन्हें स्किल्स सिखाएँ। अगर उनके पास स्किल्स होंगी तो वो सोशल मीडिया के ज़रिए भी बहुत कुछ लर्न कर सकते हैं। International relations. International relations basically एक कंट्री के दूसरे कंट्री के साथ किसी तीसरे यानी कि कंट्रीज़ के साथ ही उनके रिलेशन होते हैं। इसके अंदर हम लोग दूसरों के साथ कोऑपरेट करते हैं, हम लोग अपने रिसोर्सेज़ को शेयर करते हैं, हम लोग टेक्नोलॉजीज़ को शेयर करते हैं और इस तरह हम लोग जो है एक दूसरे की हेल्प करते हैं पेंडेमिक्स में भी और टेररिज्म में भी। इसलिए एक कंट्री जो है उसे अपने नेबरिंग कंट्री के साथ जो है गुड रिलेशंस रखने चाहिए, सिर्फ उसी के साथ नहीं बल्कि होल वर्ल्ड के साथ। अगर हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस अच्छे होंगे तो इससे हमारी इकॉनमी जो है उसकी ग्रोथ में भी हेल्प होगी। इसलिए ये एक कंट्री की ज़रूरत होती है कि उसके दूसरे कंट्रीज़ के साथ जो है वो अच्छे रिलेशन हो। This is because कि जो होल वर्ल्ड है ये एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है अपने रिसोर्सेज को शेयर करने के लिए, इसलिए हमारे जो इंटरनेशनल रिलेशंस हैं वो अच्छे होने चाहिए। सिक्स है नेचुरल रिजर्वायर्स। नेचुरल रिजर्वायर्स जो है एक कंट्री की इकॉनमी को स्टेबलाइज करने का एक मेन सोर्स है। रिसोर्सेज जैसे कि oil, copper, coal, gas, metals, non metals और मिनरल्स वगैरह। जैसे कि Pakistan के अंदर भी ऐसे जो है रिसोर्सेज हैं, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, तो Pakistan को चाहिए कि अपने इन नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर फोकस करे और इसको एक्सपोर्ट करे, जैसे कि दूसरे भी डेवलप्ड कंट्रीज़ करते हैं, लाइक सऊदी अरेबिया भी करता है और वो इसके ज़रिए बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहा है। जैसे कि रशिया, ये भी ज़्यादातर जो है वो ऑयल के ऊपर ही डिपेंड करता है और ऑयल जो है इनकी इकॉनमी को बूस्ट अप कर रहा है। और सेवन्थ है ह्यूमन रिसोर्सेज। ह्यूमन रिसोर्सेज का मतलब है जैसे कोई भी स्पेसिफिक स्टेट है, वहाँ के लोग जो हैं उनके पास क्या स्किल्स हैं, अगर वो अपनी उन स्किल्स को यूज़ करें, अपनी क्रिएटिव एबिलिटीज़ को यूज़ करें तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं अपने इस कंट्री के लिए। इसलिए हमारी गवर्नमेंट जो है उसको ये डिटरमिन करना चाहिए कि हमें अपनी कंट्री के अंदर कितने परसेंट लोगों को जो है बिज़नेस में इनकरेज करना चाहिए, कितने परसेंट लोगों को IT में लाना चाहिए, आर्ट्स में लाना चाहिए या किसी दूसरे डिपार्टमेंट के अंदर इसके अकॉर्डिंग ही। इसलिए हमें उनको ये ट्रेनिंग करनी चाहिए, हमें उनकी स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहिए। अगर हम ये काम कर सकते हैं तो फिर हम अपनी इकॉनमी में बहुत कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। हमें जो लिटरेसी रेट है एक कंट्री का, ये इस चीज़ में उसको बूस्ट अप करने में इकॉनमी को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है।
Increase rate of saving, जैसे कि मैंने पहले बताया कि चाइना में 45% सेविंग रेट है 2022 का, यानी कि 100 में से वो लोग सिर्फ 45 रुपये जो है वो खर्च कर, अ, बचाते हैं और 55 रुपये जो है वो खर्च करते हैं। तो Pakistan के अंदर 3.8 है, यानी कि तीन इशारिया आठ रुपये जो है पाकिस्तानी सिर्फ इसकी बचत करते हैं। तो हमें जो है अपने सेविंग रेट को इंक्रीज़ करना चाहिए। अगर हम सेविंग रेट को इंक्रीज़ करेंगे तो हमारे पास ज़्यादा पैसा बचेगा और उन पैसों को यूज़ करते हुए हम लोग अपना कोई बिज़नेस कर सकते हैं। Thanks for watching, thanks for listening.